18 अप्रैल 2023 बड़े मंगलवार के दिन करें काली मिर्च और मौली धागे का ये महा उपाय। जीवन के हर कष्ट से मिल जाएगी मुक्ति। हनुमान जी के आशीर्वाद से चारों दिशाओं से खींचा चला आएगा धन। वैशाख महीना 7 अप्रैल 2023 से शुरू हो चुका है। इसका समापन 5 मई 2023 को होगा। वैशाख महीने को हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पवित्र महीना माना जाता है। वैशाख महीने में जितने भी मंगलवार पड़ते हैं ये कोई सामान्य मंगलवार नहीं होते हैं, बल्कि इनके बारे में कहा जाता है ये कष्ट के निवारण वाले मंगलवार होते हैं। कहने का मतलब यह है कि वैशाख महीने का प्रत्येक मंगलवार एक बड़ा मंगलवार होता है और इसमें अगर आप साधारण सा काली मिर्च और मौली धागे का वह गुप्त उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे धर्मशास्त्र में बताया गया है, तो आपके जीवन में किसी भी प्रकार के कष्ट से आप परेशान हो, किसी भी दिक्कत में फंसे हो, किसी भी बीमारी ने आपको जड़ लिया हो, दोस्तों सिर्फ काली मिर्च और मौली धागे का उपाय जो आप लोग 18 अप्रैल 2023 बड़े मंगलवार के दिन कर लेते हैं तो यकीन मानिए सिर्फ एक दिन के इस उपाय से आपको हर प्रकार के कष्ट से मुक्ति मिल जाएगी। हिंदू धर्म में प्रत्येक दिन किसी न किसी देवी देवताओं को समर्पित होता है, वैसे ही मंगलवार का दिन हनुमान जी महाराज को समर्पित होता है। दोस्तों हनुमान जी महाराज आपके मंगल ग्रह के स्वामी हैं और मंगल ग्रह ग्रहों का राजा भी माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र में मंगल ग्रह को उग्र बताया गया है। कहने का मतलब यह है कि कुंडली में जब मंगल की स्थिति अच्छी होती है तो जीवन में सकारात्मकता बनी रहती है, सुख शांति के साथ घर में धन वैभव की भी वृद्धि होती है। और जब मंगल की स्थिति अच्छी नहीं होती है तो पारिवारिक कलह, दुर्घटना, कष्ट, समस्याएं, पीड़ा, तनाव से एक व्यक्ति घिरा हुआ रहता है। दोस्तों मंगल की स्थिति को अच्छा करने के लिए और मजबूत बनाने के लिए हमारे धर्मशास्त्र में बहुत सारे उपाय बताए गए हैं, लेकिन आपको इसको सच्चे मन और सच्ची श्रद्धा से लगातार 15, 16, 20 मंगलवार करना होता है। लेकिन वैशाख महीने के सिर्फ एक मंगलवार के दिन आप वह उपाय कर लेते हैं जो है काली मिर्च और मौली धागे का उपाय। सिर्फ एक दिन के उपाय करने भर से यकीन मानिए पूरे जीवन का आपका जो मंगल ग्रह होगा वो मजबूत हो जाएगा। दोस्तों हमारे धर्मशास्त्र में बताया गया है कोई भी व्यक्ति अगर हनुमान जी महाराज की पूजा करता है तो उस व्यक्ति को कभी भी संकट का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि हनुमान जी महाराज अपने हर भक्तों के संकट को हर लेते हैं, इसीलिए उनको संकट मोचन भी कहा जाता है। दोस्तों प्रत्येक मंगलवार को हनुमान जी अपने भक्तों पर दोनों हाथों से कृपा बरसाते हैं, इसीलिए आप अगर मंगलवार के दिन हनुमान जी महाराज की पूजा पाठ करना चालू कर देते हैं तो आपके जीवन से कष्ट, परेशानियां, दिक्कतें खत्म हो जाएंगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी पूजा हनुमान जी महाराज के सामने सिद्ध हो जाए तो इसके लिए आपको लगातार 10-15 मंगलवार पूजा उपाय करना पड़ता है, तब जाके आपकी पूजा सिद्ध हो पाती है। लेकिन वैशाख महीने का सिर्फ एक मंगलवार अगर आप उपाय कर लें, पूजा कर लें, तो आपकी पूजा तुरंत ही सिद्ध हो जाती है। आपको हम बताएंगे कि 18 अप्रैल 2023 बड़े मंगलवार के दिन कैसे आप काली मिर्च और मौली धागे का वह उपाय कर लेते हैं जिसके बारे में हम आपको बताने आ रहे हैं। तो सिर्फ इस उपाय को करने भर से आपके जीवन से जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट, समस्याएं, दिक्कतें खत्म हो जाएंगी और आपके जीवन में धन, सुख, वैभव की आपको प्राप्ति होगी। इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, हनुमान जी की कृपा से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं। तो दोस्तों, पूरे सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए हनुमान जी महाराज की जय, जय बजरंगबली। और देखिए दोस्तों, एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा, ताकि आपकी राशि के अनुसार कोई भी उपाय हमको पता चलता है, जिस उपाय से आपको कोई भी लाभ पहुंच सकता है, तो वो आके हम आपको रिप्लाई के माध्यम से बता देंगे। इसलिए सबसे पहले आप वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डालना मत भूलिएगा। दोस्तों, अब जितने भी हम आपको उपाय बताने आ रहे हैं, इन उपायों को कहीं पर लिख लीजिए और इन उपायों को करने की एक मुहूर्त होती है, मुहूर्त को भी लिख लीजिएगा, क्योंकि वैशाख महीने के इस बड़े मंगलवार के दिन अगर आपने सही मुहूर्त पर नियम अनुसार पूजा कर ली तो उस पूजा का और उस उपाय का आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा और आप अपने जीवन में एक चमत्कारी बदलाव देखेंगे। सबसे पहला उपाय है धन प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहे, आपकी तिजोरी कभी खाली ना हो, आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएं, इतना धन आए जिसकी आपने कल्पना नहीं की थी, तो 18 अप्रैल 2023 बड़े मंगलवार के दिन सुबह नहा धो लीजिए, लाल वस्त्र का धारण कर लीजिए, क्योंकि लाल वस्त्र जो होता है वह हनुमान जी महाराज को बहुत ही प्रिय होता है। अब आपको यही करना है कि घर के पास वाले किसी भी बरगद के पेड़ के पास जाइए, एक पत्ता तोड़ लीजिए। अब आपको किसी भी hanuman मंदिर जाना है। सबसे पहले हनुमान जी के सामने चमेली के तेल का दीपक जलाइए। अब उस पत्ते को हनुमान जी महाराज के दाएं चरण पर रख करके आपको वहां से उस पत्ते को उठा लेना है। फिर आपको केसर से उस पत्ते पर जय श्री राम लिखना है। अब इस पत्ते को आपको ले जा करके अपनी अलमारी में, तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख देना है। सिर्फ यह उपाय अगर आपने बड़े मंगलवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए एक तो आपके आर्थिक कष्ट खत्म हो जाएंगे और आपके जीवन में धन चारों दिशाओं से खिंचा हुआ चलाएगा। दोस्तों, ये एक महा उपाय है, इसको आप पूरे दिन में कभी भी कर सकते हैं। दूसरा उपाय है नौकरी प्राप्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं जिस नौकरी की आप तैयारी कर रहे थे वो नौकरी आपकी हो जाए, आप चाहते हैं जिस नौकरी के लिए आप तैयारी कर करके थक चुके थे परंतु वो नौकरी आपकी नहीं हो पा रही थी, अब वो नौकरी आपकी हो जाए, तो वैशाख महीने का यह जो मंगलवार पड़ रहा है दोस्तों, इस दिन एक लाल कपड़ा लीजिए। लाल कपड़े में आपको जटा वाला नारियल रखना है। अब इसको पूरा मौली धागे से बांध करके किसी भी hanuman मंदिर में जाकर के इसको दान कर दीजिए। सिर्फ अगर आपने यह उपाय इस वैशाख महीने के बड़े मंगलवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए आपकी नौकरी लगने में जो भी अड़चने, परेशानी, बाधाएं आ रही थी वो खत्म हो जाएंगी और आपकी मनचाही नौकरी आपको मिल जाएगी। तीसरा उपाय है मंगल ग्रह को मजबूत करने का महा उपाय। अगर आपका मंगल ग्रह मजबूत हो गया दोस्तों तो आपके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि की वृद्धि होगी। तो आपको क्या करना है, आपको दोस्तों एक गुड़ की भेली लेनी है और चना लेना है। ये लेकर के hanuman मंदिर जाइए, गुड़ और चने की भेली का भोग हनुमान जी महाराज को लगाइए। फिर मंदिर के बाहर निकलिए। मंदिर से बाहर निकलने के बाद एक काम कीजिएगा, ये जो गुड़ की भेली है और ये जो चना है ये बंदरों में बांटना चालू कर दीजिए, बंदरों को खिलाना शुरू कर दीजिए। अगर मान लीजिए मंदिर के बाहर बंदर नहीं है तो मंदिर के बाहर बैठे जो भी भिखारी हैं उनके बीच में इसको बांट दीजिए। सिर्फ इतना अगर आप वैशाख महीने के बड़े मंगलवार के दिन कर लेते हैं, इससे आपके मंगल की स्थिति बहुत ही मजबूत हो जाती है। चौथा उपाय है दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कि आपका दुर्भाग्य हमेशा के लिए आपके जीवन से दूर चला जाए और आपका सौभाग्य आपका साथ दे, आपके भाग्य में चमक आ जाए और आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, दोस्तों आपको सिर्फ यह करना है कि इस बड़े मंगलवार के दिन एक मौली धागे का बंडल खरीदना है मौली धागे का बंडल खरीदने के बाद उसमें सात गांठें लगाइए और किसी भी hanuman मंदिर में जाकर के इसको दान कर दीजिए। अगर आपने सिर्फ इतना उपाय इस बड़े मंगलवार के दिन कर लिया तो मान के चलिए आपका दुर्भाग्य हमेशा के लिए आपसे दूर चलाएगा और आपका सौभाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा। अब यह जो उपाय हम आपको बताने आ रहे हैं दोस्तों, यह ऐसा उपाय है जिसको अगर आपने कर लिया तो आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमेशा बीमार पड़ा रहता है, उसका आप इलाज करा करा के थक गए हैं परंतु इलाज से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो यह उपाय कर लीजिए जो हम आपको बताने आ रहे हैं। इक्कीस काली मिर्च ले लीजिए। इक्कीस काली मिर्च लेने के बाद hanuman मंदिर जाइए। hanuman मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको वहाँ पर एक चमेली का तेल का दीपक दक्षिण दिशा में जलाना है। अब इस दीपक को जलाने के बाद इक्कीस काली मिर्च में से एक काली मिर्च उसी दीपक में डाल दीजिए। अब आपने जो बीस काली मिर्च बची हुई है इसको घर पर लाना है। जो भी व्यक्ति रोगी है उस व्यक्ति के सर के ऊपर से इक्कीस बार बाईं ओर से दाईं ओर इसको घुमाना है। इतना करने के बाद इसी पूरी काली मिर्च को आपको घर के सामने वाली किसी भी सड़क के दूसरी तरफ फेंक देना है। यह उपाय अगर आपने इस मंगलवार के दिन कर लिया तो ये बात तो हम आपको स्टैम्प पेपर पर लिख के दे सकते हैं दोस्तों कि जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार होगा, चिड़चिड़ापन जिसके अंदर बहुत ज़्यादा था, जो बहुत ही परेशान रहता था, वो हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। अब जो आपको हम उपाय बताने आ रहे हैं यह है दोस्तों बंद पड़े व्यापार को चलाने का महा उपाय। अगर आपका व्यापार एकदम ठप पड़ा हुआ है, चल नहीं रहा, आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए, तो बस आपको यह करना है दोस्तों कि आपको वैशाख महीने के इस बड़े मंगलवार के दिन किसी भी hanuman मंदिर जाइए, hanuman जी को गुलाब के माला की फूल अर्पित कर दीजिए, चढ़ा दीजिए, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यह उपाय अगर आपने वैशाख महीने के इस मंगलवार के दिन कर लिया तो दोस्तों आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। आप चाहते हैं कि आपके घर की बरकत हो, उन्नति हो और आपके घर के प्रत्येक लोग बहुत ही आगे जाएं। वैशाख महीने के बड़े मंगलवार के दिन ग्यारह रोटी अपने घर पर बनवाइए। ग्यारह की ग्यारह रोटी में हल्की हल्की सी गुड़ की भेली रख दीजिए और किसी भी गाय को खिला दीजिए। अगर आपने यह उपाय इस मंगलवार के दिन कर लिया तो दोस्तों आपके घर की बरकत भी होगी, उन्नति भी होगी और आपके घर के प्रत्येक लोग बहुत ही आगे जाएंगे। आखिरी उपाय है मनोकामना पूर्ति का महा उपाय। अगर आप चाहते हैं कोई भी आपकी मनोकामना हो वह पूरी हो जाए तो बस आपको यही करना है दोस्तों। सुबह नहा लीजिए, धो लीजिए या दोपहर में भी नहा धो करके किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाइए, इक्कीस पीपल के पत्ते तोड़िए, उस पीपल के पत्ते की माला बनाइए और hanuman जी महाराज को पहना दीजिए। इतना उपाय करने के बाद आप अपनी मनोकामना बोलिए और दोस्तों आपकी कैसी भी मनोकामना हो hanuman जी महाराज के आशीर्वाद से वह मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखना मत भूलिए।